नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है Naveen gk gs channel पे। Bihar iti mop up counselling का जो है लिस्ट जो है जारी कर दिया गया है। जैसा कि हमारे पिछले वीडियो, कई वीडियो में आप देख रहे होंगे, इस तरह से लिस्ट जारी कर दिया जाएगा, यानी कि वो घड़ी समाप्त हो चुकी है, आज जो है जारी कर दिया गया है। फाइनली आप देख सकते हैं डेट, टाइम और offline mop up counselling of ITICAT-2021 list जारी कर दिया गया है। कैसे क्या करना है, कब जाना है, जल्दी देख लीजिए आप सभी। इस वीडियो में सभी डाउट क्लियर होने वाले हैं आपको, जो कैसे क्या करना है और कैसे जाना है। यानी कि इसमें दो तरह से आपका रैंक शो हो रहा है, एक अनरिजर्व और उसके बाद जो है कैटेगरी वाइज शो हो रहा है। तो उस हिसाब से आपको पहले कैसे क्या जाना है, सभी कैंडिडेट जो है इसमें अपना रोल नंबर डाल के चेक कर लेंगे। तो जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बनाया बताया था आपको, जो है नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से आपको बताऊंगा। तो चलिए इस वीडियो को जो है शुरू करते हैं। अगर चैनल पे आ, आप अगर पहली बार आए हैं हमारे चैनल पे तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिएगा, जिससे कि आपको आने वाला वीडियो का जो है नोटिफिकेशन मिलता रहे, और बेल आइकन ज़रूर दबा लीजिएगा। मैं ये नहीं चाहता कि कई कैंडिडेट का ऐसा कमेंट आता है जो सर ये छूट गया, ये छूट गया, ऐसा आप सभी का साथ ना हो। पल पल की अपडेट आपको मिलता रहे और भी जानकारी आपको मिलता रहे आईटीआई से संबंधित। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि आपको कोई भी चीज़ मिस ना हो, एक भी चीज़ अंत तक, जब तक कि आपका एडमिशन ना हो जाए। जिनका अच्छा रैंक है उनको एडमिशन होगा, लिस्ट में जितना जारी हो हुआ है उनका भी एडमिशन होना है। जितना सीट खाली रहेगा तब तक एडमिशन होगा, सभी सीट फुल होगा उसके बाद हो सकता है बंद हो, लेकिन जितना सीट है उस पर एडमिशन होना अनिवार्य है। हो सकता है ये वीडियो लंबा हो तो इसमें पूरा जानकारी नहीं दे करके और भी कई वीडियो के माध्यम से मैं स्पष्ट रूप से जानकारी देता रहूँगा। आप अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और जो लोग सब्सक्राइब कर लिए हैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद, दिल से धन्यवाद। जो सब्सक्राइब कर लिए हैं उनका कोई भी चीज़ छूटना नहीं चाहिए। हमारा यही उद्देश्य है, आप लोगों को पल पल की अपडेट मिलता रहे और एडमिशन सभी लोग का हो जाए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना समय गंवाए हुए। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, जिससे कि आपको कोई भी जानकारी छूटे ना। आपको जो है सबसे पहले आ जाना है ऑफिशियल वेबसाइट पे। ऑफिशियल वेबसाइट पे आने के बाद जो है आपको सबसे पहले यहाँ देखिए लेटेस्ट अपडेट में, लेटेस्ट अपडेट में देखेंगे तो आप जो है यहाँ पर देखेंगे date and time offline counselling ITICAT B C E C date, यानी कि ये जो है जारी कर दिया गया है। ये जो है शाम में जारी किया गया है, और उससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था, उसमें जो है इस बीसीईसी काउंसलिंग के बारे में बताया था, जो इस वजह से इसका जो है लेट हुआ है बिहार आईटीआई का ये जो है मॉपअप काउंसलिंग लिस्ट। तो चलिए डाउनलोड करते हैं और देखते हैं और भी समझते हैं डिटेल में। और इसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, और नहीं तो आप वहाँ पर जा कर के अपना लिस्ट डाउनलोड करके अपना रोल नंबर जो है सर्च करके ज़रूर देख लीजिएगा, जो कब जाना है और कैसे क्या करना है और क्या क्या डॉक्यूमेंट लगा। इस पर ऑलरेडी हमारे चैनल पे वीडियो अपलोड है, उसको ज़रूर देख लीजिएगा और उसका डिस्क्रिप्शन भी देख लीजिएगा, जिससे कि आपको स्पष्ट रूप से क्या क्या डॉक्यूमेंट लेके जाना है, सभी डॉक्यूमेंट लेके जाइएगा। और अगर कोई डॉक्यूमेंट नहीं भी है तो भी आपको काउंसलिंग के लिए जाना है। अगर वहाँ पे अप्लीकेशन दे के हो सकता है आपको थोड़ा दिन का टाइम दिया जाए, वक्त दिया जाए, तो आप जो है वो चीज़ अवेलेबल कर सकते हैं और एडमिशन आपका हो जाए। किसी कारणवश छूटना नहीं चाहिए। किसी कारणवश अगर छूटता है तो समझिए एक साल बर्बाद होता है, तो वो नहीं होना चाहिए किसी भी कैंडिडेट का, नहीं तो आने वाले समय में कंपटीशन काफ़ी बढ़ता जाएगा। तो चलिए हम डाउनलोड करते हैं और भी जानकारी समझते हैं। फाइनली आप देख सकते हैं ये जो है डाउनलोड हो चुका है। तो आप देख लीजिए यहाँ पर जो है दिया गया बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद, यानी कि आपका जो है ये एड्रेस है, इसी पर जो है आप सभी कैंडिडेट का जो है काउंसलिंग होगा। आईएएस संघ भवन पटना हवाई अड्डा के निकट पटना चौदह में, ठीक है, आप सभी का जो है यहीं पर काउंसलिंग होगा। तो चलिए आगे देखते हैं। ये जो लिस्ट आज जारी किया गया है आप इसको जो है रीड कर लीजिएगा। ये जो देख सकते हैं दिनांक आज जारी कर दिया गया है और इसमें जो है एनसीवीटी और एससीवीटी सभी पे जो है एडमिशन होना है। तो सबसे पहले जो है कैंडिडेट अपना जो चॉइस करेंगे तो एनसीवीटी लेने का प्रयास करेंगे। कोई भी ट्रेड हो तो एनसीवीटी लेने का प्रयास करेंगे। और ट्रेड से रिलेटेड हमारे चैनल पर विजिट करके आप देख लीजिए जो कौन सा ट्रेड बेटर होता है, चौदह ट्रेड के बाद बारे में बताया गया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, उसके बाद हम समझते हैं इसका जो है डिटेल में। तो आप जो है इसको जो है स्पष्ट रूप से पढ़ने का प्रयास कीजिएगा और समझने का प्रयास कीजिएगा। अगर एक बार में नहीं समझ में आए तो दोबारा से ज़रूर पढ़िएगा, जिससे कि आपको समझ में आ जाए। तो चलिए शॉर्ट में हम पढ़ते हैं। वैसे अभ्यर्थी के लिए जो है उपलब्ध रिक्त स्थानों के अवरुद्ध काउंसलिंग निम्नवत कार्यक्रम के अनुसार परिषद कार्यालय यानी कि आई ए एस संघ भवन पटना हवाई अड्डा के निकट पटना इतना में आयोजित होगा। यहाँ पर स्पष्ट रूप से लिखा गया है जो कहाँ आयोजित होगा, ठीक है। तो सभी कैंडिडेट को जो है आपको यहाँ पर जाना होगा इस एड्रेस पे, यानी कि ये जो है एड्रेस आपका पटना में चिड़ियाखाना के पीछे में हवाई अड्डा के बगल में है। तो यहाँ पर सभी कैंडिडेट को पहुँचना होगा अपना जिस दिन डेट दिया गया है उस दिन। तो चलिए उसके बाद हम देख लेते हैं आगे।
तो आप देख सकते हैं फर्स्ट में जो है यहाँ पर दिया गया है काउंसलिंग कार्यक्रम, साक्षरकर्ता, री अलॉटमेंट, NCVT, SCVT, यानी कि डिस्ट्रिक्ट वाइज जो है मेरिट लिस्ट जो है offline mop up counselling ITI Patna district, यानी कि फर्स्ट में जो है पटना डिस्ट्रिक्ट का दिया गया है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो है डीक्यू कोटा का दो कैंडिडेट का है, इनको जो है सबसे अच्छा ट्रेड मिल जाएगा आसानी से पटना में, जो ट्रेड चाहेंगे वो ट्रेड, यानी कि इनका जो है सिर्फ 24 तारीख को जो है इनका होना है। उसके बाद इनका 24 तारीख जो आप सर्च करेंगे ऊपर में जो है सर्च करने का तरीका देख लीजिए, ऊपर में जो है ये पीडीएफ डाउनलोड करने के बाद जो है आप ऊपर में सर्च करने का ऑप्शन आता है, उस पर जो है रोल नंबर आप अपना लिखेंगे तो आपका जहाँ भी होगा, जिस दिन भी होगा, डेट और टाइमिंग सब कुछ शो होने लगेगा और कैटेगरी भी शो होगा अनरिजर्व में, और आपका जो बीसी कैटेगरी या जो भी कैटेगरी में आते हैं उस वो भी शो होगा। तो ये तो हो गया, आप समझ लिए। और इसमें देख लीजिए जो फर्स्ट में दिया गया है पटना डिस्ट्रिक्ट का दिया गया है, तो जिनका पटना डिस्ट्रिक्ट में जो है होगा वो अपना जाएंगे पटना डिस्ट्रिक्ट में, जिनका है वो अपना पटना में ही होंगे आशा करते हैं, तो वो अपना जाएंगे डेट के हिसाब से। तो आप देख लीजिए यहाँ पर मेंशन किया गया है डेट टाइम, और ये जो है इंटरव्यू मतलब वही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, यही सब जो भी पूछताछ वो तो आप आपका सब कुछ जानकारी पूछा जाएगा तो वो तो आपके पास ऑलरेडी अवेलेबल रहेगा। और यहाँ पर डेट मेंशन किया गया पच्चीस बारह दो हज़ार इक्कीस। सभी कैंडिडेट को जो है रोल नंबर इस जो सेक्शन में होगा उसी डेट को आपको जाना है और जा कर के काउंसलिंग ज़रूर करवाना है, किन्हीं का छूटना नहीं चाहिए, क्योंकि छूटने के बाद ऑप्शन बाद में दिया जाएगा या नहीं इसका कोई निर्णय अभी बताया नहीं जा सकता। तो ये तो हो गया पटना डिस्ट्रिक्ट का, देख सकते हैं आप एक दिन में जो है कितना कैंडिडेट का काउंसलिंग होगा, ठीक है, 25 तारीख को इतना कैंडिडेट का। उसके बाद और यहाँ जब भी जाना है आपको टाइमिंग भी यहाँ पर ऑलरेडी दिया हुआ है, यानी कि आपको जो है 10 बजे पहुँच जाना है, ठीक है। और यहाँ पे काफ़ी भीड़ भी होगा, ये भी जान लीजिए, जो काफ़ी भीड़ होगा जब भी जाइएगा तब भी। तो आप सभी को पहले ही जाना होगा और सभी कैंडिडेट का आशा है कि जो है एडमिशन हो जाए। और पहले जब भी दिया गया है तो ये जो है अनरिजर्व कैटेगरी वाइज दिया गया है। उसके बाद आप देख सकते हैं ये जो दिया गया है कैटेगरी वाइज, तो एसटी का दिया गया है। उसके बाद जो है एसटी कैटेगरी का जो है कैटेगरी वाइज अन कैटेगरी वाइज जाते हैं अनरिजर्व में तो आपको उस दिन जाना होगा। और उसके बाद देखिए अनरिजर्व में जाते हैं तो आपके पास दो ऑप्शन रहेंगे। उस दिन अगर एडमिशन हुआ तो हुआ, नहीं तो आप जो है कैटेगरी वाइज जिस दिन होगा उस दिन आप जा कर के एडमिशन ले सकते हैं। आपके पास दो ऑप्शन होगा, इसलिए सभी कैंडिडेट को जो है फर्स्ट में जो डेट मिला है उसको ज़रूर जाइए और एडमिशन हो गया तो अच्छा है, नहीं तो नेक्स्ट चांस भी आपको मिल रहा है। यहाँ पर जो है, यहाँ पर देख सकते हैं पाँच एक को जो है एसटी कैटेगरी का, यानी कि अनरिजर्व में जिनका आया और गए तो एडमिशन हो गया हो, और अनरिजर्व में जाएंगे तो अच्छा ट्रेड मिलने का भी चांस है। और जो ट्रेड बचेगा उसके बाद जो है कैटेगरी वाइज भी जो ट्रेड बचेगा उस पर एडमिशन होगा। तो आप देख लीजिए यहाँ पर जो है एसटी कैटेगरी है, उसके बाद जो है एससी कैटेगरी है, उसके बाद देख लेते हैं काफ़ी स्टूडेंट हैं, यानी कि काफ़ी सीट खाली भी है और काफ़ी स्टूडेंट भी है। तो एडमिशन तो सभी कैंडिडेट का संभव नहीं है, लेकिन जिनका अच्छा रैंक होगा, जिनका डेट ट्रेड फुल होने से पहले है, उनका हो जाएगा। उसके बाद ईबीसी कैंडिडेट का है, उसके बाद देख लीजिए ईबीसी कैंडिडेट का ये जो है पटना का है ऑलरेडी, और इसके बाद जो है बीसी कैंडिडेट का है। इस तरह से जो है आप सभी को जो है जाना है डेट देख करके, और अपने डिस्ट्रिक्ट वाइज जिस दिन आपको डेट दिया जाएगा उस दिन जो है आपको जाना है और काउंसलिंग जो है करवाना है। उसके बाद आप देख सकते हैं ये जो है भोजपुर का डिस्ट्रिक्ट का दिया गया है। तो आप देख लीजिए यहाँ पर भोजपुर डिस्ट्रिक्ट का जो है दिया गया है, डी क्यू कोटा का जो है थ्री कैंडिडेट का है, उसके बाद एस क्यू कोटा का है। इस तरह से आप जो है अपना रोल नंबर और डेट देख लेंगे। तो आपको जो है ध्यान देने की बात है, ये इस पर जो है आप ध्यान देंगे और रोल नंबर सेक्शन में ध्यान देंगे। तो आशा है कि आप लोग समझ पाए होंगे क्या करना है और कैसे जाना है। तो इसमें डेट मेंशन ही है और उस दिन आपको ज़रूर से ज़रूर पहुंच जाना है, तभी आपका एडमिशन हो पाएगा। और एक चीज़ मैं ये भी बताने वाला हूँ, वहाँ जब भी होगा लाइनिंग तो वहाँ पर जो है डिस्ट्रिक्ट वाइज लाइन में खड़ा होना पड़ता है। डिस्ट्रिक्ट वाइज जो है आपका लाइन में खड़ा होना पड़ेगा, उसके बाद जो है आपका एडमिशन होता रहेगा, काउंसलिंग होता रहेगा। तो चलिए सबसे नीचे चलते हैं, उसके बाद देख लेते हैं नीचे में आपको क्या दिया गया है। तो नीचे में जो है क्या-क्या डॉक्यूमेंट लेकर के जाना है ये भी स्पष्ट रूप से कहा गया है, और पिछले वीडियो में हमारे चैनल पे भी उपलब्ध है, उसमें जो है सभी क्या-क्या लेके जाना है डॉक्यूमेंट में ये बताया गया है, वो देख लेंगे। उसके बाद जो अभी जो आप MOP-UP Counselling किए हैं ये भी आप ले करके जाइएगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं सभी डिस्ट्रिक्ट का ऑलरेडी ऑलरेडी रैंक शो हो रहा है। उसके बाद आप नीचे देख सकते हैं ये क्या दिया गया है, आप पढ़ लीजिए। उसके बाद समझ लीजिए। तो चलिए देखते हैं रीड करके। इस प्रकाशन में यहाँ पर जो दिया गया है, अंतर्निहित उम्मीदवारों को नामांकन की गारंटी नहीं है, यानी कि यहाँ पर स्पष्ट रूप से कहा गया है सभी का जो है गारंटी नहीं है। उसके बाद प्रत्येक कोटि की सीटों की कुल स्वीकृति संख्या से आधारित उम्मीदवारों को जो है साक्षरता के लिए संभाव्य अनुपस्थित एवं सीटों को भरने को ध्यान में रखकर मेधा सूची के सम्मिलित किया गया है। फलस्वरूप ऐसे उम्मीदवारों का नामांकन उनके द्वारा सभी शर्तों को पूरा करने के अंतर्गत संबंधित जिले जिले में कर्म मेधा कर्म में उसे ऊपर के उम्मीदवारों की अनुपस्थिति के, यानी कि यहाँ पर समझ लीजिए क्या कहा जा रहा है। यहाँ पर जो है ऊपर में जो कैंडिडेट नहीं पहुँच पाएंगे उसके बाद जो है उनके अनुपस्थिति में जो है नेक्स्ट कैंडिडेट का जो है एडमिशन होगा। तो वही कहा जा रहा है, उम्मीदवारों की अनुपस्थिति में परा परिणाम स्वरूप खाली स्थान उपलब्ध रहने पर जो है निर्भर निर्भर होगा, यानी कि सीटों की उदंता स्थिति प्रत्येक दिन काउंसलिंग उपरांत जो है परिषद के वेबसाइट पर अपडेट किया जाएगा। अभ्यर्थी अभ्यर्थी सीटों का उद्यम स्थिति को देखते हुए काउंसलिंग में भाग लेंगे। तो ये जो कहना है जो आपको रोज़ अपडेट दिया जाएगा, यानी कि काउंसलिंग ख़त्म होने के बाद जो है आपको अपडेट दिया जाएगा जो कितना सीट बचा हुआ है, यानी कि कितना सीट पर एडमिशन हुआ, ये शो किया जाएगा उसमें, ठीक है। तो आशा है कि आप लोग समझ पा रहे होंगे स्पष्ट रूप से। और उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए जो है इसको जो है आप स्पष्ट रूप से पढ़िएगा, उतना पढ़ूंगा तो ज़्यादा लंबा हो जाएगा वीडियो, तो मैं शॉर्ट में आप लोगों को दिखा समझाने का प्रयास करता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर दिया गया डॉक्यूमेंट क्या क्या ले जाना है। तो आप जो है साक्षरता के समय साथ लाना अनिवार्य है। और उसके बाद hard copy परिषद के वेबसाइट पे पर उपलब्ध है, यानी कि ये भी जो है ये सभी वेबसाइट पे उपलब्ध है, आप वहाँ से जो है डाउनलोड कर लीजिएगा और दो कॉपी कर लीजिएगा, दो तीन कॉपी, जिससे कि आपको एडमिशन हो जाए। उस होना मस्ट है, जब भी मांगे तो वहाँ पर फटाक दीवर आप देख जो है आप डॉक्यूमेंट दे सकें, किसी प्रकार की आपको परेशानी ना हो। आप इसको भी पढ़ सकते हैं, अच्छे से पढ़ लीजिएगा। जाति, आय, आवासीय ये सब होना अनिवार्य है, आप सभी चीज़ लेकर के जाएंगे तो ज़्यादा बेटर होगा, ठीक है। सभी चीज़ लेकर के जाएंगे तो ज़्यादा बेटर होगा। तो चलिए आप इसको पढ़ के समझ लीजिएगा, सब कुछ दिया गया है स्पष्ट रूप से, क्या कितना फ़ोटो ले जाना है, यानी कि फ़ोटो तो 10-12 ले जाइएगा, जिससे कि जब भी मांगा जाए तो आप फटाक दीवर दे सकते हैं। और जांच पर्ची, Rank Card, इस पर जो ऑलरेडी वीडियो अपलोड है अपलोड है हमारे चैनल पे। उसके बाद चलिए उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है दिया गया है कॉल लेटर नहीं भेजा जा रहा है, यानी कि यहाँ पर आप इसको जो है पढ़िएगा, रीड कीजिएगा तो मेधावी सूची में सम्मिलित अभ्यर्थी को उनके इस साक्षरता हेतु अलग से काउंसलिंग पत्र यानी कि कॉल लेटर नहीं दिया जा रहा है। ऐसे उम्मीदवारों ने दी उपरांत खंडिका सेवन के अनुसार जो है निर्धारित निर्धारित तिथि को काउंसलिंग कार्यक्रम में भाग लेने हेतु अपनी इच्छा व्यक्त करते हुए ऑनलाइन विलिंगनेस सबमिट किए हैं। तो वैसे इस सूचना के आधार पर निर्धारित तिथि एवं समय साक्षरता में निश्चित रूप से उपस्थित हो हो उसके बाद जो है अन्यथा उनके अनुपस्थिति मान लिया जाएगा और जिन्हें जिससे जिसके लिए परिषद उत्तरदायी नहीं होगा, यानी कि उनका कोई जिम्मेदारी नहीं होगा, इसलिए वो जिम्मेवारी नहीं होगा, इसलिए वो अपना स्पष्ट रूप से क्लियर करके लिख दिए हैं। तो आशा है कि आप लोग समझ गए होंगे, आशा है कि आप लोग समझ पा रहे होंगे और समझ गए होंगे पूरा प्रोसेस क्या है। तो आप लोग जो है निफिक्र होकर के डेट जिस दिन दिया गया उस दिन आप जाइए, और कोई भी डाउट हो तो हमारे कमेंट सेक्शन में लिख के आप जान सकते हैं। और जो है डिस्क्रिप्शन में सभी डॉक्यूमेंट का जो है लिंक मिल जाएगा आपको, और आई बटन में भी मिल जाएगा आपका लिंक, जो कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट जा लेकर के जाना है, तो आप उस वीडियो को देख लीजिएगा और सभी डॉक्यूमेंट तैयार करके ओरिजिनल कागज़ के साथ जो है आप वहाँ पर उपस्थित हो जाइएगा। आईटीआई यानी कि आपको हवाई अड्डा के पास आईएएस भवन उपस्थित हो जाइएगा। तो चलिए, आशा है कि आप लोग समझ पाए होंगे और भी कई महत्वपूर्ण जानकारी हमारे वीडियो के माध्यम से बताया जाएगा। तो चैनल को जो है ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, कोई भी चीज़ आपका मिस ना हो फ्रेंड्स, जिससे कि आपको आगे परेशानियाँ का सामना करना पड़ेगा। तो चलिए वीडियो को जो है समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और हमेशा खुश रहिए।